राधे राधे दोस्तों, shriscorner में सभी को स्वागत है। आज हम दो छोटे कहानियाँ सुनाएँगे जो बच्चों को बेहद पसंद आएँगे, सभी को पसंद आएँगे। एक तो शेर की कथा है और एक कौवे की कथा है। तो सबसे पहले हम शेर की कहानी सुनेंगे। चंदन जंगल में एक बहुत बड़ा शेर रहता था। वह रोज किसी न किसी जानवर को मारकर खा जाता था। सभी जानवर उससे डरते थे। एक बार जंगल के सभी जानवरों ने सभा की और यह तय किया कि एक जानवर रोज खुद ही शेर के पास चला जाए ताकि शेर उसे खाकर अपना पेट भर सके और फिर अन्य जानवर बिना डरे जंगल में घूम फिर सके। जंगल के जानवरों ने जब अपनी यह योजना शेर को बताई तो शेर ने सोचा कि जब एक जानवर खुद ही रोज उसके पास आ जाएगा तो बड़े आराम से उसका पेट भरता रहेगा, वह चैन की नींद सोया करेगा। जंगल में ईमानदारी से एक जानवर अपनी बारी के अनुसार शेर के पास जाता रहा और शेर उसे खाकर अपना पेट भरता रहा। एक बार शेर के पास जाने की बारी एक गधे की आई। वह उसे खाने ही वाला था कि गधे ने कहा, महाराज, अगर आप मुझे नहीं मारोगे तो मैं आपके बहुत काम आऊँगा। शेर बहुत जोर से हंसा और बोला, हाँ हाँ, एक मूर्ख गधा भला मेरा क्या काम आएगा। गधे ने कहा, महाराज, आप जंगल के राजा हैं, दूर दूर के जंगलों में भी आपकी इतनी प्रतिष्ठा है, फिर भी आप पैदल चलते हैं, यह अच्छा नहीं लगता है। आपकी अपनी सवारी होनी चाहिए। आप ऐसा करें कि एक मुकुट पहन ले और मेरी पीठ पर बैठ जाएँ। आपको जहाँ जाना होगा मैं आपको लेकर चलूँगा। इससे आपकी प्रतिष्ठा बहुत बढ़ जाएगी और आसपास के जंगलों के जानवर भी आपकी इज्जत करने लगेंगे। शेर ने सोचा, गधा बात तो सही कह रहा है। मैं इतना बड़ा राजा हूँ और पैदल चलता हूँ, क्यों न गधे की बात मान लूँ। अब गधा उसके लिए लताओं और पत्तों से एक मुकुट बना लाया और वह शेर को पहना दिया। अब शेर को जहाँ भी जाना होता तो वह मुकुट पहनकर गधे की पीठ पर अकड़ कर बैठ जाता। शेर को खाने की कोई चिंता तो थी ही नहीं। रोज एक जानवर खुद ही उसका भोजन बनने के लिए चला आता था।
कई महीने ऐसे ही गुजर गए। एक दिन जंगल के बीचों बीच जहाँ अनेक जानवर इकट्ठे थे, गधे ने शेर को अपनी पीठ से गिरा दिया। शेर को बहुत गुस्सा आया। शेर ने क्रोध में भर कर पूछा, अरे गधे, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि तुमने मुझे गिरा दिया? मैं तुम्हें मारकर खा जाऊंगा। इस पर गधे ने शेर को एक दुलत्ती मारी और कहा, मुझे मारकर तो तब खाओगे मूर्ख शेर, जब तुम मुझे पकड़ पाओगे। मुझे पकड़कर तो दिखाओ। यह कहकर गधा वहाँ से भाग खड़ा हुआ। और यह क्या, शेर गधे के पीछे भाग ही नहीं पाया। उसे अपने पैरों में शक्ति ही महसूस नहीं हो रही थी। उसके पैर अत्यंत कमज़ोर हो चुके थे। गधा उससे कुछ दूर खड़ा मुस्कुरा रहा था। अन्य जानवर शेर की हालत देखकर हंस रहे थे। धीरे धीरे जंगल के सभी जानवरों को यह खबर हो गई कि शेर के पैर कमज़ोर हो चुके हैं। अब वह किसी भी जानवर का शिकार नहीं कर सकता है। अब जंगल के जानवरों ने शेर के पास जाना भी छोड़ दिया। इस तरह शेर भूख से तड़प कर मर गया। जंगल में हर तरफ हंसी खुशी का वातावरण हो गया। तो ये कहानी सभी को पसंद आए करके उम्मीद करती हूँ। अगले कथा सुनाएंगे। अगली कहानी रोटी और कौवे की है, तो आपने सुने होंगे, ये थोड़ा सा अलग कथा है, तो चलिए सुनते हैं। एक कौवा बहुत भूखा था। उसने इधर उधर देखा तो सामने एक लड़की roti खाने के लिए बैठी थी। उसने roti सामने ही रखी थी, अपनी सहेली को आवाज़ दी। जैसे ही उसने पीछे मुंह घुमाया, वैसे ही कौवे ने roti झपट ली। वह तेजी से उड़कर और पेड़ पर बैठ गया। यह देखकर लड़की रोने लगी। वह उठकर कौवे के पीछे भागी, पत्थर उठाया, फेंका। कौवा उड़ गया और दूसरे पेड़ पर जाकर बैठ गया। जिस पेड़ पर कौवे बैठा था उसी पेड़ के नीचे एक बिल्ली बैठी थी। उसने कौवे के मुंह में roti देख ली थी, इसीलिए बोली, कौवा कौवा भाई, आज अपना प्यारा राग नहीं सुनाओगे? आवाज़ सुनकर कौवे ने बिल्ली की ओर देखा। वह उसी की ओर देखकर बोल रही थी, मगर कौवे चुप रहा। वह कुछ नहीं बोला। बिल्ली ने दोबारा कहा, क्या मेरी इच्छा पूरी नहीं करेंगे? मगर कौवा चुप ही रहा। अरे कौवे, बोलता क्यों नहीं है? मैं तो बड़े प्यार से बोल रही हूँ। इधर तू है कि अपने कालेपन पर इतरा रहा है। बिल्ली चिल्लाई। कौवा बिल्ली की कड़वे बातें सुनकर चुप नहीं रह सका। उसे गुस्सा आ गया था। वह चिल्लाकर बोला, अरे जा, तेरे जैसे बहुत देखे हैं। जैसे ही वह बोला, वैसे ही उसके मुँह से रोटी छूट गई। बिल्ली तो यही ताक में बैठी थी। उसने छट से रोटी मुँह में लपकी और वहाँ से दूर भागने लगी। बिल्ली जैसे ही कुछ दूर गई तो सामने एक बड़ा सा डॉगी आ गया। उसने बिल्ली के मुँह में रोटी देख ली थी। रोटी देखकर उसके मुँह में भी पानी आ गया था। इस कारण वह बिल्ली को देखकर गुर्राया, अरे रुक बिल्ली, तू कहाँ भागती है? तूने कौवे को तो बेवकूफ़ बनाकर रोटी छीनी है। ठहर, तुझे अभी मजा चखाता हूँ। वह भौंकते हुए बिल्ली के पीछे दौड़ा। डॉगी से बिल्ली बहुत डरती थी, इसलिए सबसे पहले उसने खुद को बचाना ज़रूरी समझा। वह जल्दी से डॉगी से पीछा छोड़ने का उपाय सोचने लगी, मगर उसे कोई उपाय नज़र ही नहीं आया। वह रोटी छोड़कर भाग खड़ी हुई। डॉगी को रोटी चाहिए थी। उसने झट से रोटी उठाई और भाग लिया। डॉगी बहुत खुश था, आज उसे बिना मेहनत किए ही रोटी मिल गए थे। वह सोच रहा था, आज मैं ताज़ी ताज़ी रोटी खाऊंगा। वह तुरंत अपने घर की ओर चल दिया। डॉगी के घर के पास एक पेड़ था, उस पर बंदर बैठा हुआ था। उसने टॉमी के पास रोटी देख ली थी। वह सुबह से भूखा था। रोटी देखकर उसके मुंह में पानी आ गया। काश यह रोटी मुझे मिल जाती, यह सोचते हुए बंदर नीचे उतरा। कुछ ही समय में वह डॉगी के सामने खड़ा था। जैसे ही वह डॉगी के सामने पहुंचा, उसने जोर से खौ खौ किया। तो डॉगी ने अपने सामने अचानक बंदर को देखा तो घबरा गया। घबरा कर बंदर को सामने देखकर उसकी बोलती बंद हो गई और घबराहट में उसने मुंह से रोटी छोड़ दिया। बंदर यही चाहता था। वह रोटी लेकर पेड़ पर चढ़ गया। अब आराम से बैठकर मैं खाऊंगा इसे, बूढ़े बंदर ने सोचा। उस पेड़ पर पहले से ही एक बंदर और बैठा था।
उसने अच्छा मौका देखा, वह बंदर की ओर लपका, मगर बंदर roti के दो टुकड़े कर चुका था। उसने एक टुकड़ा मुंह में रख लिया और roti का दूसरा टुकड़ा दूसरे हाथ में रखा और दूसरे हाथ ऊंचा उठाया ताकि दूसरा बंदर को roti छीन न सके। इसी समय हमारे पहले वाले कौवा यह तमाशा देख रहा था। उसने अच्छा मौका देखा, वह झट से उठा, उसने बंदर के हाथ में से roti झपट ली। दूसरे बंदर कौवे को मारने के लिए उछला, लेकिन तब तक कौवा उड़ चुका था। इस तरह कम से कम वो कौवे के हाथ में तो आधी roti तो लग ही गई। आखिरकार कौवे को आधी roti तो मिल ही गई। तो यही है दूसरी कहानी, सभी को पसंद आए करके उम्मीद करती हूँ। ये कहानी सभी को पसंद आए करके उम्मीद करती हूँ। अगले वीडियो पर मिलेंगे, तब तक के लिए सभी को राधे राधे।